हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं गोभी का पराठा बनाने की रेसिपी। न टूटेंगे न फटेंगे, perfect बनेंगे चारों तरफ से। देख सकते हैं इसी तरह से पूरा भरा भरा बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे तरीके से बनाएंगे तो perfect आपका बनेगा इसी तरह से। तो हमने एक केजी गोभी लिया है और इसको हमने धो लिया है अच्छी तरह से। आप फ्रेश देख कर लें, देख सकते हैं फ्रेश है, बिल्कुल टाइट सा है। तो हम इसका फूल बड़ा बड़ा इस तरह से तोड़ सकते हैं, आप चाकू से भी कट कर सकते हैं। तो हम सभी को इस तरह से तोड़ लिए हैं और इसका हम कद्दूकस करेंगे। मोटा वाला में नहीं करेंगे, बिल्कुल बारीक वाला जो होता है उसमें करेंगे। आप चाहें तो फूल चाकू से काट कर डंठल को अलग करके आप मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं, तो उसमें भी अच्छा हो जाता है। तो आपको जो आसानी लगे उससे आप कर सकते हैं, लेकिन इसका फूल बड़ा बड़ा है तो इस तरह से आसानी से हो जा रहा है। देख सकते हैं हमने बारीक वाला तरफ से इस तरह से कर रहे हैं, कद्दूकस कर रहे हैं। मोटा वाला से करेंगे तो पराठे फट जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे, तो इसका ध्यान दें। और ये डंठल को हमने अलग कर लिया, देख सकते हैं सिर्फ फूल का यूज करना है। तो इसी तरह से सभी को हमने कद्दूकस कर लिया है। थोड़ा और बाकी है तो उसको हम कर लेते हैं। थोड़ा बड़ा बड़ा देख सकते हैं टूट जाता है इस तरह से कद्दूकस करने में। इसको आप बाद में चाकू से भी काट सकते हैं। तो सभी को हमने कद्दूकस कर लिया है और बहुत ही अच्छा बारीक हो गया है। तो इसमें हल्का सा पानी सा रहता है, आप इसको कपड़ा में डालकर निचोड़ सकते हैं, कॉटन का कपड़ा में, या हाथ से इस तरह से देख सकते हैं। हमने हाथ से इस तरह से दबाया तो पानी निकल रहा है। जो आपको आसानी लगे उससे आप कर सकते हैं। हाथ से ही हम ऐसे ही कर दे रहे हैं, पानी निकल जाता है। इससे क्या होता है कि पराठे बहुत ही perfect बनते हैं, अच्छे बनते हैं। अगर पानी को आप छोड़ देंगे तो पराठे अच्छे नहीं बनेंगे। तो सभी को हम इस तरह से अलग कर ले रहे हैं पानी से, ये पानी को निकाल ले रहे हैं। ये ट्रिक्स आप मेरे तरीके से आजमाएं, बहुत ही अच्छा आपका paratha बनेगा। तो हमने इसको अच्छी तरह से रेडी कर लिया है। अब हम आटा गूंद लेते हैं, उसके बाद हम इसमें जो भी मसाले ऐड करना होगा हम ऐड करेंगे। तो हम कटोरी से मेज़रमेंट कर रहे हैं, आप मैदा भी ले सकते हैं। हम गेहूं का आटा ढाई कटोरी ले रहे हैं। आप अपना खाने का देख लें, जितना आपको खाना हो उतना ले सकते हैं। एक टीस्पून इसमें हमने नमक डाला है और हाफ टी स्पून अजवाइन हाथ से इस तरह से क्रश करके डालें।
इससे क्या होता है कि गैस भी नहीं बनने देता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है अजवाइन का। तो सभी को हमने मिक्स कर लिया है और जिस कटोरी से हमने आटा लिया है उसी कटोरी से हम पानी इसमें मिक्स करेंगे, मेज़रमेंट करेंगे। तो एक कटोरी हमने पानी डाल दिया है और देखते हैं कितना हमको पानी लगता है। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, जितना ज़रूरत होगा उतना ही हम पानी डालेंगे। तो एक कटोरी और हमने इसमें पानी ले लिया है। जिस तरह से रोटी के लिए आटा का डो तैयार करते हैं उसी तरह से इसको भी करना है। तो इसमें हम देख सकते हैं अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स करते हुए और पानी हल्का हल्का डालते हुए हम आटा को गूंध रहे हैं। और बिल्कुल ही सॉफ्ट अच्छा से गूंधें तभी फुला फुला paratha और मुलायम सॉफ्ट अच्छा बनेगा। तो इसको बहुत ही अच्छा गूंदना ज़रूरी है। अगर कम गूंधेंगे तो आपको रेस्ट देना होगा। तो आटे को पंद्रह बीस मिनट तक आप रेस्ट के लिए छोड़ देंगे तो भी मुलायम हो जाता है। लेकिन हम ज़्यादा ही इस तरह से, इस तरह से गूंध ले रहे हैं ताकि हमको ज़्यादा रेस्ट के लिए छोड़ना ना पड़े। तो अच्छी तरह से देख सकते हैं हमने गूंध लिया है और पानी हाफ कटोरी और बच गया है। मैं दिखा रही हूँ पानी। एक कटोरी हमने फुल डाला हुआ था और फिर हाफ कटोरी हमने इसमें यूज किया है। पूरा डेढ़ कटोरी हमारा पानी लगा है, देख सकते हैं। तो आटा भी रेडी हो गया है। अब मसाले ऐड कर लेते हैं स्टफिंग के लिए। एक टीस्पून हमने ज़ीरा काली मिर्च का पाउडर डाला हुआ है। एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून और हम इसमें डाल रहे हैं। तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और एक टीस्पून हम इसमें चाट मसाला ऐड कर रहे हैं और नमक एक टीस्पून हम इसमें डाल रहे हैं। टेस्ट देख लें, आप मिक्स करके चख कर देख सकते हैं। तो दो हरी मिर्च और आठ दस कलियाँ लहसुन का और एक इंच अदरक का टुकड़ा का हमने पेस्ट बना लिया है। तो सभी को हम इसमें ऐड कर देते हैं। और धनिया हम का पत्ता हमने काट लिया था उसको डाल देते हैं और मिक्स कर लेंगे। तो ये स्टफिंग बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा हमारा। हल्दी पाउडर हम थोड़ा सा इसमें कलर लाने के लिए ऐड कर दे रहे हैं, हाफ टी स्पून, और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। देख सकते हैं जब भी अगर आपको बनाना हो paratha तभी आप नमक इसमें ऐड करें, वरना पहले से ही आप नमक ऐड कर कर रख लेंगे और लेट से बनाएंगे तो फिर इसमें पानी सा छोड़ देता है, तो paratha अच्छा नहीं बनेगा। आप सारे मसाले भी ऐड करके रख सकते हैं और जब आपको बनाना हो तब नमक मिला करके आप बना सकते हैं, एक दो घंटे के बाद भी बना सकते हैं। तो हमने सूखा आटा ले लिया है पराठे को बनाने के लिए। तो रोटी की तरह हम लोई बना रहे हैं, थोड़ा बड़ा साइज का लेंगे, हल्का सा, ज़्यादा नहीं।
तो इस तरह से जिस तरह से हम पेड़े बनाते हैं ना, उसी तरह से हम बना रहे हैं, देख सकते हैं। सूखा आटा हमने लगा लिया है। अब बेलन से हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ाना है, बस थोड़ा सा, देख सकते हैं, बस इतना ही काफ़ी है। अब इसमें आप स्टफिंग भर लें जितना आपको भरना हो। ज़्यादा भरेंगे तो ज़्यादा बहुत ही अच्छा लगेगा, हम इसमें ज़्यादा भरेंगे, देख सकते हैं। इस तरह से जितना आपको लगे। कम भरेंगे तो फिर वो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा भरने में पूरा खाने में बहुत ही टेस्टी अच्छा लगता है। पूरा गोभी का स्टफिंग चारों तरफ से फैल जाता है तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हाथ से इस तरह से करते हुए आप अंदर की तरफ कर लें और ये आटा ऊपर की तरफ आ रहा है, इसी के ऊपर हम दबा देंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से, इस तरह से इसी में हमने दबा दिया है। अब सूखा आटा लगाते हैं और हाथ से प्रेस करते हुए इसको बढ़ाएंगे। जितना हो सके आप हाथ से प्रेस करके बढ़ाएंगे तो बेलन ज़्यादा नहीं लगाना पड़ेगा, और ज़्यादा बेलन से बेलने में थोड़ा फटने का चांस रहता है, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी स्टफिंग भरा हुआ है गोभी का। तो इस तरह से हम चारों तरफ से फैला ले रहे हैं। अब बेलन से हल्के हाथों से इस तरह से बेलें, और ज़्यादा अगर दबाएंगे तो फिर ये फट जाएगा। तो देख सकते हैं हमने आराम से इसको बेल लिया है। बहुत ही अच्छा हमारा paratha बन जा रहा है। स्टफिंग भी हल्का हल्का दिख रहा है, इससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने बहुत ही अच्छा से इसके अंदर स्टफिंग किया हुआ है। तो एक हमने बेल लिया और दूसरा हम आपको दिखा रहे हैं। हमारा उधर तवा भी गर्म हो रहा है। तो ये हमारा रेडी हो गया। इससे ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। तो हम दूसरा स्टफिंग करके आपको दिखा रहे हैं, देख सकते हैं। इस तरह से अंदर की तरफ एक हाथ से करते हुए फिर ऊपर से करें, इस तरह से आसानी से स्टफिंग अंदर हो जाता है। ये इस तरह से मोड़ दें और इसको हम लास्ट में दिखाएंगे पूरा पराठे को खोलकर कि चारों तरफ से स्टफिंग गया है या नहीं। इस तरह से आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा बनेगा। हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा बढ़ा लें, तब आप बेलन से इसको बेलें हल्के हाथों से। तो ये भी हमारा रेडी हो गया है और तवा भी उधर हमारा गर्म हो गया है। हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है तवा को चिकना करने के लिए। तो अब हम सेक लेते हैं इसको।
हल्का सा देख सकते हैं सिक गया है। अब हम पलट लेते हैं। तो पलट कर देख लें फिर किसी का है या नहीं। इस तरह से देख करके आप चेक करके उसके बाद आप तेल ऊपर से लगाएं। कोई सा भी ऑयल लगा सकते हैं, सरसों ऑयल, रिफाइंड या राइस ब्रेन ऑयल, जो आप ऑयल खाते हो। तो हमने ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगाया, फिर इधर पलटेंगे, उसके बाद लगाएंगे और प्रेस करते हुए आप पराठे को सेकें, क्योंकि क्या होता है बीच में सिक जाता है और किनारा किनारा में नहीं सिक पाता है। तो इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो अच्छा से सिक जाएगा। ये अंदर तक अच्छी तरह से ऐसे फूल गया है, लेकिन ऊपर तक नहीं दिख रहा है क्योंकि साइड से देख सकते हैं भाप निकल गया है इसका। मैं दूसरा भी सेक कर दिखा रही हूँ। ये हमारा रेडी हो गया है और दूसरा हमने जो बेला था उसको हम डालते हैं और जिस तरह से हमने सेक लिया था उसी तरह से इसको भी हम सेकेंगे, उलट पलट करके ऑयल लगा करके इसको भी हम बना लेते हैं। तो paratha बनाना बहुत ही इजी है और ठंडी का मौसम है, गोभी का पराठा बहुत टेस्टी लगता है। देख सकते हैं किस तरह से फूल गया है। तो स्टफिंग ज़्यादा हमने भरा है इसलिए थोड़ा कम फूल रहा है। आप कम स्टफिंग भरेंगे तो ज़्यादा फूल जाएगा। तो इस तरह से खाने में अच्छा लगता है, पूरा भरा भरा स्टफिंग। ऐसे तो बहुत ही अच्छा हमारा फूल गया है, अच्छा बन गया है। तो हमने सारे पराठे बना लिए हैं। आप भी मेरे तरीके से बनाएं। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor Modi care को। तो हम अभी बनाकर ही तुरंत ये खोलकर हम दिखा रहे हैं। हाथ में आटा मेरा लगा हुआ है क्योंकि हाथ अभी हमने धोया हुआ नहीं है और गरम-गरम है, देख सकते हैं। और कितना अच्छा paratha बन गया है, हाथ से जल रहा है खोलने में, तो हम चाकू भी इसमें लगा ले रहे हैं, देख सकते हैं। इस तरह से कहीं पर भी खाली नहीं है कि स्टफिंग चारों तरफ से है। तो कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा और बनाइए और खाइए। हमें दीजिए अभी इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।